हेलो, आज हम बात करेंगे अमेरिकन प्रेसिडेंट के बारे में और मैं हूं Raj Kamal. तो चलिए शुरू करते हैं। तो प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स का एक्रोनेम POTUS भी है। POTUS acronym है president of United States America का। और ये हेड ऑफ द स्टेट भी हैं और हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी हैं। हेड ऑफ द स्टेट और head of the government means होता है कि किसी भी राज्य का आप हेड होना, मुख्य व्यक्ति होना, और किसी भी सरकार का मुख्य व्यक्ति होना। मीन्स हमारे देश में, इंडिया में head of the state president होते हैं और head of the government prime minister होते हैं। सो आप समझ गए होंगे। लेकिन अमेरिका में head of the state and head of the government दोनों post president of United States ही संभालते हैं। सो, इसके बाद हम देखते हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स वहाँ के कमांडर इन द चीफ भी होते हैं United States state armed forces के। तो यूएस आर्म्ड फोर्सेस के कमांडर इन चीफ यानी यानी सर्वोच्च वो कमांडर होते हैं वहाँ के आर्मी के। सो, अब हम देखते हैं तो ये सील होता है, यानी वहाँ के अमेरिकन प्रेसिडेंट का ये सील होता है। सील यानी एक चिन्ह हुआ जो वहाँ पर होता है, जैसे हमारे यहाँ अशोक का अशोक चिन्ह होता है, वैसे वहाँ पर ये प्रेसिडेंट सील होता है। सो, अब हम बात करते हैं रेसिडेंस, यानी अमेरिकन प्रेसिडेंट रहते कहाँ हैं। तो अमेरिकन प्रेसिडेंट रहते हैं वॉशिंगटन डीसी में। आपको ये पता होना चाहिए कि वॉशिंगटन नाम का वहाँ पर एक राज्य है। तो मैं राज्य की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं वॉशिंगटन डीसी की बात कर रहा हूँ। ये डीसी का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, मीन्स वहाँ पर एक कोलंबिया राज्य है जो उसमें एक उसका एक राज्य है, उसका एक सॉरी जिला है जिसका नाम है डिस्ट्रिक्ट, जिसका नाम है वा, वाशिंगटन। वहाँ का जैसे कि हमारे यहाँ दिल्ली जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है, वैसे ही अमेरिका में वाशिंगटन डीसी केंद्र शासित प्रदेश आप कह सकते हैं उसे। और वो वाशिंगटन राज्य में नहीं पड़ता है, बल्कि वो कोलंबिया राज्य में पड़ता है। कोलंबिया राज्य का एक जिला है, छोटा सा जिला। और यहाँ का टर्म, प्रेसिडेंट का टर्म फोर इयर्स होता है और हमारे यहाँ प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट का पोस्ट फाइव इयर्स होता है, आपको याद रखना चाहिए। और इस पोस्ट की शुरुआत 21 जून 1788 में शुरू की गई थी, 232 साल पहले। और इस यहाँ के पहले प्रेसिडेंट थे George Washington. George Washington का नाम आप लोगों ने सबने सुना होगा। सो अब हम बात करते हैं वहाँ के पॉलिटिकल पार्टी के बारे में। तो वहाँ पर मेनली अभी आ, मतलब अभी देखा जाए मॉडर्न टाइम्स में तो दो ही पॉलिटिकल पार्टी, एक रिपब्लिकन पार्टी और एक डेमोक्रेटिक पार्टी। तो लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं है कि हमेशा से दो ही पार्टी रही, वहाँ पर रिपब्लिकन पार्टी भी रहा है, डेमोक्रेटिक पार्टी भी रहा है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन पार्टी भी रहा है, वीग पार्टी रहा है, फेडरलिस्ट पार्टी रहा है, नेशनल यूनियन पार्टी रहा है, और एक नन यानी एक निर्दलीय प्रधानमंत्री वहाँ पर एक बने हैं, वो George Washington बने हैं, जो निर्दलीय बने हैं। तो अब इसमें देखेंगे कि सबसे ज़्यादा प्रधानमंत्री अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी दिया है तो रिपब्लिकन पार्टी दिया। और अभी के जो वहाँ के president, president of United States है Donald Trump, वो भी बिलोंग करते हैं रिपब्लिकन पार्टी से। और अगर आप देखें कि डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट वहाँ के अभी हाल के थे Barack Obama, तो Barack Obama वहाँ के डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट थे। सो आप ये समझ चुके होंगे रिपब्लिकन और डेमोक्रेट के बारे में। तो रिपब्लिकन प्रेसिडेंट, रिपब्लिकन जो पार्टी था उसके फाउंडर थे Abraham Lincoln. सो इसके बाद हम बात करते हैं most influential president of United States के बारे में, जो बहुत ही ज़्यादा मतलब इन्फ्लुएंशियल थे अमेरिका में और इनका एक एक डिसीजन पूरी दुनिया को इम्पैक्ट किया। सो, ये अब हम देखें इनमें पहला स्थान है Abraham Lincoln का। और Abraham Lincoln का नाम मोस्टली स्टूडेंट जानता होगा, हंड्रेड परसेंट लोग जानते होंगे, क्योंकि Abraham Lincoln ने of the people, for the people, by the people एक डेमोक्रेसी का डिफिनीशन दिया। और इसके बाद आते हैं Franklin D Roosevelt. D means Delano Roosevelt. Franklin D Roosevelt ये थे और ये अमेरिका के प्रेसिडेंट रहे सबसे ज़्यादा, मतलब आफ्टर वाशिंगटन, George Washington ये सबसे ज़्यादा दिनों तक वहाँ के प्रेसिडेंट रहने वाले, जो इलेक्टेड प्रेसिडेंट 4 मार्च 1933 से लेकर के 12 अप्रैल 1945 तक ये लिखा ही है लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट। सो इसमें अग, आप देखेंगे कि वो वहाँ पर इलेक्ट हुए जब अमेरिका में महामंदी आया तो मीन्स ग्रेट डिप्रेशन आया तो ये कब आया था? 1921 में। और ये ऑफिस को हेल्ड किए कब तक? अपने मरने के दिन तक, मीन्स 1945 तक, मतलब वर्ल्ड वार टू खत्म होने के एक महीना पहले ही इनकी मृत्यु हो गई। मीन्स पूरा द्वितीय विश्व युद्ध इन्हीं के नेतृत्व में अमेरिका ने लड़ा। सो, आ, ए, सो इसके बाद आप देखेंगे कि इन्होंने एक फेडरल गवर्नमेंट का जो रोल है उन, उसको भी उन्होंने बढ़ाया अपने टेन्योर में। सो इसके बाद आप देखेंगे George Washington. तो George Washington वहाँ के फादर कहे जाते हैं, फादर ऑफ द नेशन कहे जाते हैं, जैसे हमारे महात्मा गांधी कहे जाते हैं। और वो 1789 से 1797 तक वहाँ के प्रेसिडेंट रहते हैं। मीन्स अगर आप देखें तो आठ साल वहाँ, वहाँ के, नौ साल वहाँ के प्रेसिडेंट ये थे। फिर अगर आप वहाँ के देखें तो ये वहाँ के पहले थे और ये वहाँ के कमांडर इन चीफ थे अमेरिकन रिवॉल्यूशन, जो अमेरिकी क्रांति हुआ था ब्रिटिशर्स के खिलाफ, उसके ये कमांडर इन चीफ थे अमेरिकन जो फोर्सेस थी उसकी तरफ से। और इन्होंने प्रिसाइड किया, यानी अध्यक्ष ये बने थे कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन ऑफ 1787 को। सो, इसके बाद आप देखेंगे Thomas Jefferson. Thomas Jefferson को अमरीकी नोट पर भी इनका चेहरा है। आप अगर ध्यान से अगर सौ रुपये का अमरीकी डॉलर, सौ, सौ अमरीकी डॉलर देखें तो इस पर Thomas Jefferson का चेहरा होता है। सो, इसके बाद आप देखें तो Thomas Jefferson जो थे वो वहाँ के थर्ड प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई एक उभरता हुआ अमेरिका को अस्थायित्व देने के लिए। और इन्होंने ड्राफ्ट किया डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस को। मीन्स हमारे यहाँ ड्राफ्ट कौन किया था? डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। तो वहाँ पर ड्राफ्ट कौन किया?
तो Thomas Jefferson. और वहाँ के first secretary of state Thomas Jefferson थे। Thomas Jefferson secretary of state, secretary of state को हमारे यहाँ क्या कहा जाता है, उसके मतलब कंपेयर का कौन सा है, विदेश मंत्री। सो इसके बाद हम देखते हैं थियोडोर रूजवेल्ट। थियोडोर रूजवेल्ट का चेहरा ये है। सो इसमें आप देखेंगे कि उनके मतलब हम इंटीरियर पॉलिसी के बारे में ना बात करके मैं इन, उनके फॉरेन पॉलिसी के बारे में बात करूंगा। तो ये मीडिएट करते हैं रशो जापानीज वार, जो रशियन जापानीज वार होता है 1905 में, 1905 में, जिसमें जापान ने रशिया को हरा दिया। पहला जापान मतलब एशियन पावर हुआ जो यूरोपियन पावर को हरा दिया। इसमें जो खत्म हुआ युद्ध, तो इसको मीडिएट कोई किया तो वो किए थे थियोडोर रूजवेल्ट, जिसके लिए इस मतलब मीडिएशन के लिए उनको नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया। और ये डेवलपिंग यानी पनामा कैनल के विकास में भी इन्होंने काफ़ी योगदान दिया as a American president. So अगर आप उसके बाद अगर आप बात करें हैरी एस ट्रूमन के, तो हैरी एस ट्रूमन जो यूएस को पूरी तरीका से जो क्लोजिंग मंथ्स यानी जो अंतिम जो महीना था वर्ल्ड वार सेकेंड का, उसमें उन्होंने लीड किया। और अगर आप सबको जानता होगा कि दुनिया में दो जगह पर एटम बम का प्रयोग किया गया है, पहला था हिरोशिमा एंड दूसरा जगह था नागासाकी, जिसमें अमेरिका ने ड्रॉप किया एटम बम जापान के दो शहर में। तो ये उस समय कौन प्रेसिडेंट था, तो पूरे वर्ल्ड वार के समय प्रिसाइड कौन किया पूरे वर्ल्ड वार में, तो Franklin D Roosevelt. लेकिन जो लास्ट सप्ताह महीना था उसमें उनकी मृत्यु हो गई, तो उनके जो उपराष्ट्रपति थे हैरी एस ट्रूमैन, वो वहाँ के राष्ट्रपति बनते हैं और वो ऑर्डर देते हैं कि हिरोशिमा और नागासाकी में अमेरिका बॉम्ब ड्रॉप कर दे। सो उसके बाद हम देखेंगे कि वर्ल्ड वार सेकंड खत्म होता है तो सोवियत यूनियन के साथ इनका रिलेशन बहुत ही टेंस हो जाता है और इन्होंने कोल्ड वार का एक अपना डॉक्ट्रिन बनाते हैं जो कि पूरे कोल्ड वार के समय चलता है, उसको हम लोग ट्रूमैन डॉक्ट्रिन कहते हैं। ट्रूमैन डॉक्ट्रिन को ही फॉलो किया पूरा यूएस पूरे होल सोवियत यूनियन के खिलाफ पूरे कोल्ड वार के समय, ठीक है। और इसके बाद हम बात करेंगे वुड्रो विल्सन के बारे में। तो वुड्रो विल्सन जो अमेरिका का जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ इसमें अमेरिका का कोई अगर नेतृत्व किया तो वो किए थे वुड्रो विल्सन। और सेकंड वर्ल्ड वार के समय कौन किया था, तो Franklin D Roosevelt. लेकिन एटम बॉम्ब कौन गिराया, हैरी एस ट्रूमैन। तो ये याद रखना अति आवश्यक है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो इन्होंने एक मतलब कैंपेन चलाया ग्लोबल अलायंस का, जिससे कि फ्यूचर में कन्फ्लिक्ट जो है वो उससे बचा जा सके। और इसके इसके परिणाम में लीग ऑफ नेशंस का शुरुआत किया गया। लीग ऑफ नेशंस एक मतलब प्रीडिशर्स ने ऑर्गेनाइजेशंस था यूनाइटेड नेशन का। तो यूनाइटेड नेशन का शुरुआत अगर कोई जन्मदाता कोई बीज अगर बोया था उसे कहा जाए तो उसके पहले लीग ऑफ नेशंस में था, और लीग ऑफ नेशंस का आइडिया अगर किसी का था तो वो वुड्रो विल्सन का था। सो, इसके बाद हम देखेंगे ड्वाइट डी आइजनहावर के बारे में। तो ड्वाइट डी आइजनहावर का फॉरेन पॉलिसी पूरी तरीके से एंटी कम्युनिस्ट रहा है पूरे यूरोप में और एशिया में, और इन्होंने अपने देश का न्यूक्लियर आर्सेनल जो है वो बहुत ही इन्होंने इंक्रीज करा दिया, और ये वहाँ के साउथ वियतनाम गवर्नमेंट को भी सपोर्ट कर रहे थे जो कि कैपिटलिस्ट था, और उसके चलते वहाँ पर वियतनाम वार भी हुआ था। लेकिन अंत में लास्ट में 1976 में नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम यूनिफाइड हो जाता है हो ची मिन्ह के नेतृत्व में, और बाद में वियतनाम एक इंडिपेंडेंट कंट्री हो जाता है, इंडिपेंडेंट सॉवरेन कंट्री हो जाता है। सो इसके बाद हम बात करेंगे अदर इंपॉर्टेंट प्रेसिडेंट के बारे में, तो उनमें है Ronald Reagan, George W Bush senior, George W Bush junior, Bill Clinton, Barack Obama और अभी Donald Trump. तो Ronald Reagan जब जब पूरी तरीक़ा से जो जिहादी लड़ाके थे, जो कम्युनिस्ट रिजीम के बारे में, सोवियत रिजीम के बारे में, तो उनको बढ़ावा दिया जिहादी लड़ाके को, तो वो Ronald Reagan ने दिया। फिर जॉर्ज डब्ल्यू बुश सीनियर ने इराक पर पहला युद्ध छेड़ा जिसको डेजर्ट स्टॉर्म कहते हैं, 1991 में first Gulf War. Second Gulf War कौन लड़ा, तो इनके बेटे जॉर्ज डब्ल्यू बुश जूनियर लड़े जो 2003 में, और यहीं पकड़वाए सद्दाम हुसैन को और बाद में फांसी भी दिलवाए। उसके बाद 1992 से लेकर के 1998 तक वहाँ पर कोई लीड करता है बिल क्लिंटन, जो कि डेमोक्रेटिक थे और माना जा सकता है कि एंटी इंडिया थे। और उसके बाद से आपके 2009 से लेकर के 2016 तक कोई अगर अमेरिका को प्रिसाइड किया तो वो थे Barack Obama, जो कि कह सकते हैं कि एक न्यूट्रल इंडिया थे। और उसके बाद अभी जो चुने गए हैं 2016 से 2020 तक अभी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन वहाँ चल रहा है, तो वो है Donald Trump. तो इसमें से अब यही इम्पोर्टेंट है और आपको इनके बारे में याद रखना अति आवश्यक है। सो थैंक्स. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए और बताइए मुझे कि क्या कमी रह गई, क्या अच्छा है मेरे वीडियो में, और प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब मेरे वीडियो को ज़रूर कीजिए। So thanks.